नमस्कार साथियों साथियों मैं आ गया हूँ अभी शाम को, रात होने जा रही है terrace Garden में, और हर हर महादेव के साथ देखिए आज दिखाता हूँ मैंने क्या अरेंज किया है। देखिए पहले मेरे हरे भरे पौधे देखिए, और दो लाइनें इन पे मैं सुना देता हूँ कि सलीका सीख रहा हूँ मैं रिश्ते निभाने का पौधों से, बसंत हो या बरसात हो दिल से जुदा होने नहीं देते। जख्म तो बहुत मिले, जख्म तो बहुत मिले हमें भी उपहार में, चंद पौधे मेरे मगर जख्मों को हरा होने नहीं देते। तो साथियों देखिए मेरा terrace Garden में मैं रोज़ सुबह शाम आता हूँ। ये देखिए मेरा मिनी गार्डन है सकुलेंट और कैक्टस का, और देखिए बहुत ही फाउंटेन, ये मेरा वर्टिकल गार्डन। मैं कुछ ना कुछ चेंज करता रहता हूँ, और चेंज नहीं बल्कि रीअरेंज करता रहता हूँ। कुछ अपने जो terrace Garden के मेरे सदस्य हैं, कुछ जीवित हैं कुछ आर्टिफिशियल हैं, उनको बस मैं रीअरेंज करता हूँ। ये देखिए एक गृहिणी बजाते हुए गौतम Buddha, एक वृक्ष और वृक्ष पर बैठी हुई चिड़ियाएं, और उसके नीचे श्री कृष्णा अपनी कामधेनु के साथ, और एक रैबिट और लाइटिंग अरेंजमेंट। ये देख रहे हैं ना कितना खूबसूरत सा दृश्य आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये हमारे शाम को या रात्रि की जो शुभारंभ होती उस समय का है। और देखिए मेरी सोलर लाइट जो रंग बदलती रहती है ये, और ये मेरी सोलर लाइट अपने आप चार्ज होती है दिन में। देखिए दूसरी तरफ सोलर है, ducks, डियर और गौतम Buddha शांति के प्रतीक। इनको मैंने एक स्टैंड पे एक ग्रीन अपना ये रख के कपड़ा थोड़ा सा ग्रीन सा जिसको हम मैट कह देते हैं, उस मैट के ऊपर मैंने इनको अरेंज कर दिया। और देखिए janmasthmi आने वाली है, कितना सुंदर सा janmasthmi के लिए एक दृश्य तैयार हो गया। janmasthmi की सजावट के लिए कितना बढ़िया दृश्य आपको देखने को लग रहा है। देखिए हिरन कितने छोटे छोटे से, गौतम Buddha, कामधेनु, रैबिट और श्री कृष्णा एक पेड़ के नीचे, एक वृक्ष के नीचे बैठे हुए, और बहुत सारी चिड़ियाएं उस वृक्ष पर। जहाँ पेड़ हो वहाँ बर्ड्स ना हो तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो देखिए मेरे जो चंद हरे भरे पेड़ हैं, ये देखिए कुछ बर्ड्स मैंने आर्टिफिशियल बर्ड्स हैं वो इस पेड़ के ऊपर बैठी हुई हैं, और देखिए कितना सुंदर स्वरूप हो गया।
पेड़ जो है खुद हरे हो जाते हैं और जो हमें जख्म मिले होते हैं ना कहीं से, उनको कतई हरा नहीं होने देते। तो जख्म तो बहुत मिले हैं हमें भी उपहार में, चंद पौधे मेरे मगर उन्हें हरा होने नहीं देते। तो देखिए ये कहावत बहुत ही सुंदर, ये मेरी जो दो लाइनें बहुत सुंदर बैठती हैं आज के दृश्य पे। कोई भी दर्द आपको है, कोई भी आपको निराशा है, इनके आग पास आके बैठिए तो सही, फिर देखिए चंद पौधे घर में लगाइए तो सही, फिर देखिए कितना सुंदर ये दृश्य लग रहा है, कितना प्यारा दृश्य लग गया है। श्री कृष्णा जो एक झांकी मैंने तैयार की है। आ, मैं, मैंने बताया ना कि हम चेंज करते रहते हैं, परिवर्तन तो प्रकृति का नियम है। हम अगर परिवर्तन करते रहते हैं तो उसमें एक सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है उस स्थान पर, और एक हमारा जो विचार, हमारे दिमाग की सोच है गलत डायरेक्शन में कहीं जाती, हम उसको सीमित कर देते हैं एक सर्जन में, एक संरचना बनाने में, एक सृजनात्मक कार्य करने में। तो इस साथियों ये आपकी क्रिएटिविटी निकल के बाहर आती है। इसको मैं हमेशा कहता हूँ कि बच्चों को इन चीज़ों को ज़रूर दिखाना चाहिए, उनसे करवाना चाहिए कि तो उनका जो टैलेंट है, उनकी जो क्रिएटिविटी है, वो निकल के आती है बाहर। देखिए मेरा वर्टिकल गार्डन कितना खूबसूरत लग रहा है बैकग्राउंड में। इस झांकी के श्री कृष्णा जन्माष्टमी की जो झांकी मैंने तैयार की है, उसके बैकग्राउंड में वर्टिकल गार्डन, नीचे मेरी आर्टिफिशियल जो ये मैट पड़ी हुई है, जो आर्टिफिशियल ग्रास है वो, और उसके ऊपर स्टैंड पर ये सजे हुए कुछ पौधे, कुछ हमारे जो terrace Garden के सदस्य हैं, वो कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ये देखिए गौतम Buddha, हिरन, कामधेनु, रैबिट और बंसी लिए हुए श्री कृष्णा घी खाते हुए ये, और ये कुछ लाइट्स का जो कॉम्बिनेशन है, ये एक सुंदर सा एक कॉम्बिनेशन जो ये बन के आया है, बहुत ही अच्छा ये लगने लग रहा है हमारा। तो साथियों कैसा लगा आज का मेरा ये रीअरेंजमेंट, repurpose, reuse या DIY कुछ भी कह लीजिए, अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं एक ऐसी खूबसूरत से वीडियो में। नमस्कार।